दश्ट्रेश भारत शो में आप सभी का स्वागत है नमस्कार आपके साथ मैं हूं गुलविश इस शो में आप रोज देखते हैं देश और दुनिया की ताज़ा तरीन खबरें तो श्रेश भारत प्लाटफॉर्म पर तेज रफ्तार से शुरू करते हैं दश्ट्रेश भारत महराष्ट में विपक्ष के गटबंधन में विवात सुलजाने की कोशिश की जा रही है शरत पवार के अगवाई वाली एंसिपी के नेता पवार के घर पहुँचे और सीट बटवारे को लेकर पार्टी प्रमुक के सामने नाराजगी जाहिर की महराष्ट के महाविकास आगारी में शामल तीनों पातिया मध्वे दूर करने में जुटी हुई है गटबंधन के नेता उद्धप ठाकरे की तरफ से लोगसभा चुनाफ के लिए 17 उम्मीदवारों के लिस्ट जारी करने के बाद नाराजगी कॉंग्रेस नेता संजे सब्सक्राइब ने हैं एंवीए ने सीट बटवारे में शिफसेना को 22 सीटे दी हैं जबकि 16 पर कॉंग्रेस चुनाब लड़ रही है छे सीटों पर एंसीपी शरत पवार बुट के उम्मीदवार मैदान में उत्रेंगे विपक्ष के गटबंधन के अलावा महराष्ट में एंडिये में भी हल चल है अमरावती से निर्दलिये सांसर नमनीत राणा को बीजेपी ने उम्मीदवार भूशित कर दिया है जिसके चलते बीजेपी के कई पुराने नेता नराज बताए जा रहे हैं नमनीत राणा का कहना है कि सभी विवाद मिलकर बैटकर सुझाए और एक बहुत जूनियर उमीदवार करके मैंने सभी को हाज जोड़के विननती भी की कि मोदी जी के जो सपना है देश में अब की बार 400 पार और 400 में एक अमरावती हो इसके लिए जितने भी एंडिये के घटक है वो मोदी जी के सपने के लिए और अमरावती के विकास के ल कॉंग्रिस में 14 उम्मीदवारों के नाम शामिल है। कॉंग्रिस की आर्ट्री लिस में सबसे बड़ी बात ये है कि उसने पार्टी की दिगज प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत का टिकेट काट लिया है। दरसल बीजेपी ने हिमाचल प्रदेश के मंडी से कंगना को चुनावी मैदान में उतारा है। सुप्रिया श्रीनेत की जगा इस बार कॉंग्रेस ने महराज गंद से विरेंद्र चौधरी को लोकसभ़ चुनाव में अपना उम्मीदवार घोशित किया है। पुरानी लोकसभा के मद्दाताओं के नाम भावुक चुठि लिकी है। 1989 के बार पहली बार ऐसा है कि मेंटा गांधी के परिवार से पीली भीत में उम्मीदवार नहीं है। बीजेपी ने 24 मार्च को वरुन गांधी का टिकेट काट कर उनके स्थान पर यूपी के लोक निर्माइट विभाग के मंत्री जितन प्रिसाथ को उम्मीदवार बनाया है। टिकेट करने के बाद सानसत वरुन गांधी के समर्थक मायूस थे। उन्होंने इन सभी को चिट्टी के जरीए संबोधत किया। वरुन ने चिट्टी में लिखा कि आज जब मैं ये पत्र लिख रहा हूं तो मुझे अंगिनत यादों ने गेरा हुआ है। मुझे वो तीन साल का छोड़ा सा बच्चा याद आ रहा है जो अपनी मा की उंगली पकड़कर 1983 में पहली बार पीली भीत आया था। उसे कहां पता था कि एक दिन के धर्टी उसकी करम भूमी और यहां के लोग उसका परिवार बन जाएंगे। मैं खुद को सौभाग्यशाली मानता हूं कि मुझे वर्षो पीली भीत की महान जनता की सेवा करने का मौका मिला। महज एक सांसत के तौर पर ही नहीं बलकि एक व्यक्ति के तौर पर भी मेरी परवरिश और मेरे विकास में पीली भीत से मिले आदर्श, सरलता और सरहिदता का बहुत बड़ा योगदान है। आपका प्रतिनिवी होना मेरे जीवन का सबसे बड़ा संबान रहा है और मैंने हमेशा अपनी पूरी शम्ता से आपके हितों के लिए आवाज उठाई। एक सांसत के तौर पर मेरा कारेकाल भले ही समाप्त हो रहा हो पर पिली भीत से मेरा रिश्टा अंतिम सांस तक खत्म नहीं हो सकता। सांसत के रूप में नहीं तो बेटे के तोर पर सही मैं आजीवन आपकी सेवा के लिए प्रतिबद्ध हूँ और मेरे दर्वाजे आपके लिए हमेशा पहले जैसे ही खुले रहेंगे मैं राजनीती में आम आदमी की आवाज उठाने आया था और आज आपसे यही आशिरवात मांगता हूँ कि सदैव ये कारे करता रहूँ भले ही उसकी कोई भी कीमत चुकानी पड़े चट्टी में वरुन काफी भावख हो गए उन्होंने चट्टी में लिखा कि मेरा और पीली भीत का रिष्टा प्रेम और विश्वास का है जो किसी राजनीतिक बुड़ा भाग से बहुत उपर है मैं आपका था हूँ और रहूंगा लोगसभा चुनाब के दूसरे चरण के लिए नमांकन शुरू हो गए हैं दूसरे चरण में यूपी की आथ लोगसभा सीटों के लिए अधिसूचना जारी हो गई है दूसरे चरण में यूपी के अमरोहा, मेरत, बाखपत, गाजयबाद, गौतम, बुद्धनगर, बुलं शहर, अलिगर और मतुरा में चुनाब होंगे इनमें से 7 सीटे समानिश रेनी की है और एक बुलं शहर सीट अनुसूचत जाती के लिए आरकशित है दूसरे चरण की 8 लोगसभा सीटों के लिए परचा भरने की अंतिमतिती 4 अप्रेल है इन सभी सीटों पर 26 अप्रेल को व प्रमुक बाबा तरसेम सिंग की गोली मार कर हत्या कर दी गई इस घटना को देकर शेत्र में तनाव का महल बना हुआ है उत्राखंट पोलिस ने संदिग्द आरोप्यों की फोटो जारी की है उत्राखंट के सीएम पुछकर सिंग धामी ने कहा कि हत्यारों को जल्द गिरफ पराद हो गए दो गोलियां बाबा के पेट और गर्दन पर लगी फाइरिंग की आवास सुनते ही मौके पर पहुंचे सेवदार बाबा को इलाज के लिए खटीमा ले गए जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत भुशित कर दिया इस घटना से शेत्र में तनाव व्याप्त ह हमने इस घटना की जाच परताल के लिए एक S.I.T. का पुलिस मोख्याले द्वारा गठन किया गया है जिसमें S.T.F. के लोग रहेंगे और स्थानिय पुलिस के भी अधिकारी उसमें रहेंगे और इस S.T.F. को कहा गया है कि इस को टॉप प्रायरिटी पे लेके इसकी सभी पहली ओकी गेंता से जाच करें और हमें ना सिर्फ उन हमलावरों को इडेंटिफाई करना है पर अगर इस सत्या के पीछी कोई और बड़ा शड़ेंत्रिया साजिश है उसका भी हमें परदाफाश करना है ये थी दिश्रेश भारत शो में आज की सभी बड़ी खबरें ऐसी खबरों के साथ कल फिर से हासिर होंगे तब तक के लिए दीजे इजाज़त नमस्कार और हमें सब्सक्राइब करना मत भूलेगा श्रेश्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेश्ट भारत